भाई, इंडिया ने और भी सख्ताई कर दी है। कनाडा के मामले में भारत ने कनाडा को बोला है कि आप अपने सिफारत खाने, एम्बेसी, हाई कमीशन के अंदर आप अपने जो लोग हैं उनको कम करें और उनको उस लेवल पर लेके आएँ जिस लेवल पर भारत का हाई कमीशन कनाडा में है। और इंडिया ने बहुत सारी ऐसी बातें कही जो शायद कनाडा को पसंद नहीं आ रही होंगी। और वहीं दुनिया भी देख रही है कि कनाडा ने किस तरीके से बेतुके इल्ज़ाम लगाए और जैसे अब इंडिया बाहर क्रीज से बाहर निकलकर और खेल रहा है, उससे ये पता लग रहा है कि इंडिया का इस एलिगेशन से कोई लेना देना नहीं है और ये बिल्कुल बेबुनियाद फालतू की बकवास कैनेडियन प्राइम मिनिस्टर ने करी है। और अब ये इंडिया का कॉन्फिडेंस बहुत कुछ बयान कर रहा है और अब पूरी दुनिया की जब नज़रें इस पे हैं तो हिंदुस्तान ने बहुत सारी चीज़ें कनाडा के बिहाफ से एक्सपोज कर दी हैं। इनफैक्ट उसको आतंकवाद मुल्क बोलने से ही थोड़ा कम रह गया और बाकी सब कुछ बोल दिया। इंडिया के जो MEA के स्पोक्स पर्सन बागची साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये वाजे कर दिया कि आतंकवादी इनको शरण देना, उनको फ्रीडम ऑफ स्पीच के तहत उनको शरेआम उल्टे सीधी हरकतें करते करने देना, ये कोई सभ्य रूल और लॉ अबाइडिंग मुल्कों का काम नहीं है। और कनाडा की बहुत ही ज़्यादा फजीहत हो रही है पूरी दुनिया के अंदर। और इंडिया ने वीज़ा रिस्ट्रिक्शंस भी लगा दिए, इनफैक्ट वीज़ा देना बंद कर दिया है। ये कैनेडियंस क्या करते थे, कैनेडियंस से ख़ास तौर से जो हिंदुस्तान से गए हुए सिख हैं और वहाँ पर उन्होंने सिटीजनशिप ले ली, वहाँ जाके वो अपने ही मुल्क को नीचा दिखाना, उसके खिलाफ साजिश करना और अपने ही लोगों के साथ में दूसरी कम्युनिटी के उनके साथ में बदतमीज़ी करना, ये इनका एक रिवाज बन गया था। और मैं हर बार हर वीडियो में बोलता हूँ, अभी फिर बोल रहा हूँ, इन सब तमाशे के पीछे पाकिस्तान का बहुत बड़ा हाथ है। और बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि इंडिया के अंदर जो पाकिस्तान एम्बेसी का जो स्टाफ है, जो जो भी वहाँ पे यहाँ पे उनके जो सो कॉल्ड बॉस हैं, वो इतने उत्साहित हो गए हैं, इतने खुश हो गए हैं INDIA CANADA के बीच में ये जो झगड़ा चल रहा है। आ, मैं कहीं ट्विटर पे पूछ रहा था कि वो वेस्टर्न ब्लॉक के जो सफ़ीर हैं उनसे जा जाके मिल रहे हैं, एक को तो पैदल ही चले गए जाके और निमंत्रण दे आए अपनी एम्बेसी में कि आओ भाई ड्रिंक श्रिंक पीते हैं, थोड़ी गल्ले गल्ला गप्पे लगाते हैं। तो बेसिकली वो बहुत एक्टिव हो गए। और ये चमन ऐसे हैं, इनको लगता है कि पता नहीं इससे क्या कर लेंगे। देखो, इतनी छोटी सोच, इतना छोटा दिल, इतना छोटा दिमाग और इतनी हिरस कि बस कहीं भी थोड़ा सा भी इनको मौका मिल जाए, बस ये फटाफट ये ड्रामा शुरू कर देते हैं। अब इंटरेस्टिंग बात यह है, चलिए पाकिस्तान को तो छोड़ देते हैं, रोग कंट्री है। इंटरेस्टिंग बात यह है कि Pakistan correction Canada western world के अंदर एक्सपोज हो रहा है। अब सबको ये पता लग रहा है कि इंडिया ने बहुत समय से कनाडा को लिस्टें दे रखी हैं कि ये लोग आतंकवादी हैं, ये लोग गैंगस्टर्स हैं, इनको आप हमारे सुपुर्द करें या अपने कानून के तहत इनको सही मायने में सही तरीके से इनके ऊपर कार्रवाई करें। लेकिन कनाडा ऐसा नहीं कर रहा है, ट्रूडो और ट्रूडो की पार्टी के लोग ऐसा नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये बेवकूफ़ लोग इनके वोट बैंक बने हुए हैं। अब नुकसान इन्होंने देखो ना, अपने घर से तो गए गए, अपना घर बार छोड़ दिया, पंजाब से इनको कुछ लेना देना नहीं है, वहां गए, वहां जाके ये ड्रामा शुरू कर दिया इन्होंने। इनको आईएसआई से पैसा मिलने लगा, असाइलम वाला, ये मैंने पिछले वीडियो में बताया कि असाइलम इलीगल पेपर्स पे कनाडा आओ, वहां पे फिर असाइलम लो कि ये प्रताड़ित हैं, पीड़ित हैं, हिंदुस्तानी गवर्नमेंट की तरफ से इनके ऊपर जुल्म हो रहे हैं, और इस सब चीज़ों को हाईलाइट करने के लिए ये बहुत तमाशा चलता है और ये नौटंकी चलती है। तो अब ये जो कहानी हमने फिर अमृतपाल की भी देखी कहानी। अब मज़ेदार बात यह है कि अब इन सब जो बदमाश जो पंजाब से भागे हुए हैं, इन सब की प्रॉपर्टीज और इन सब का जो यहाँ पे तंत्र है उसके ऊपर ऐसा शिकंजा कसे जाएगा कि इनको पता नहीं लगेगा कि, कि क्या हुआ। इसका मैं उदाहरण देता हूं। अरे भाई, जब पाकिस्तान की इतनी बैकिंग थी, जब मोटरसाइकिलों पे सिख आतंकवादी शरेआम घूमते थे, हजारों हिंदुओं को मार दिया उन्होंने, हजारों हजारों सिखों को मारा उन्होंने, जो देशभक्त सिख थे उनको मारा। पवित्र गोल्डन टेम्पल में जाकर इन्होंने उसकी बेअदबी करी, उसके बारे में कोई नहीं बोलता। भिंडरा वाले वहां पर जाके दुनिया भर के हथियार लेके वहां बैठ गया, कोई उससे पूछता है कि तू वहां पे क्या संतगिरी करने गया था, तू क्या गुरु नानक की बाणी का प्रचार कर रहा था, ए के फोर्टी सेवन लेके क्या कर रहा था? इसके बारे में कोई बात नहीं करता, क्योंकि वो जो इकोसिस्टम बना हुआ है उसके अंदर आप ये सब बात नहीं कर सकते, क्योंकि सबको कनाडा जाना है, कनाडा में सेटल होना है, पंजाब से उन लोगों को अभी कोफ्त है, पंजाब में रहना नहीं है क्योंकि पंजाब में अपॉर्चुनिटी नहीं है, और अगर कनाडा जाना है तो उनकी तरह बातें करनी है, इसलिए आप ये सब कोई सवाल जवाब नहीं उठाता। अब ये तब आपका खालिस्तान नहीं बन पाया इतना सब सपोर्ट होने के बाद। और ये छोड़ दीजिए, चलिए आप, आप ये कह सकते हैं कि भाई 35% पंजाब में हिंदू थे और ये जट सिख वाला मूवमेंट था और बहुत बड़ी संख्या यहाँ पर पंजाब के अंदर दलित सिखों की है, जो कि किसी भी हालत में खालिस्तान नहीं बनने देंगे। उसके अलग कारण है, उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे।
चलिए ये आप बहाना बना बना सकते हैं, लेकिन आप कश्मीर चले जाइए, कश्मीर में 99 परसेंट मुसलमान हैं। हथियार इतने बेशुमार, इतनी क्वांटिटी में वहाँ आया और इतना आया कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ, मैंने तो देखा हुआ है वहाँ पर। ट्रकों के ट्रकों में हथियार लोड होकर जमा होने जाते थे, यूनिट जो पकड़ती थी हर साल डिपो में, जब अपने अरूज पे था वहाँ पर आतंकवाद, तो वहाँ कुछ नहीं हुआ मेरे भाइयों। वहाँ अब राष्ट्र गीत गा रहे हैं लोग। बुरहान वानी का बाप पंद्रह अगस्त को तिरंगा लहरा के और सलूट मार रहा है, ये हालत है। सब लाइन पे आ गए, सबको पता है कि असलियत कौन है, बाप बाप ही होता है। बाप से थोड़ी देर के लिए रूठ सकते हो लेकिन उससे नाता नहीं तोड़ सकते, और जब बाप को गुस्सा आता है तो फिर आपको लाइन में आना ही पड़ता है, सही ठिकाने पर बैठना पड़ता है। तो ये बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए कि हिंदुस्तान बहुत मजबूत है और इसके अंदर इसका दम बहुत ज़बरदस्त है, हल्ला कम मचाता है, काम ज़्यादा करता है। यहाँ पर बहुत बड़ी फौज है, बहुत बड़ी पैरामिलिट्री फोर्स है और हमारे जो सिविलियन लोग हैं ये बहुत मोहब्बत वतन है, देश के लिए कुर्बान होने के लिए तत्पर हैं, तो कोई इशू नहीं है। और इसमें सब मज़हबों के लोग हैं, हिंदू भी हैं, सिख भी हैं, मुसलमान भी हैं, कोई इसमें गलत फहमी नहीं होनी चाहिए। तो इतना सपोर्ट होने के बावजूद कुछ नहीं हुआ। नॉर्थ ईस्ट में चाइनीज सपोर्ट, इतनी ज़बरदस्त चाइनीज सपोर्ट, और एक साल के लिए नहीं, पचास पचास साठ साठ साल तक सपोर्ट किया, वहाँ भी कुछ नहीं हुआ, वहाँ भी तिरंगे को सलूट मार रहे हैं। तो अपने लोग मरवा के, अपना घर बार उजड़वा के और एंड में फिर ढाक के तीन पात, तो कोई फायदा नहीं है। बेवकूफ़ आप ही लोग बन रहे हैं, मूर्ख बन रहे हैं। समझदारी इसी में है कि आप ये फालतू के प्रोपेगेंडा और पॉलिटिक्स वाले लीडर्स को आइडेंटिफाई करें और उनको साइडलाइन करें और अपने बच्चों का मुस्तकबिल बनाएँ। पंजाब का वैसे ही बेड़ा गर्क हो गया है। पहले पंजाब शराब में डूबा रहता था, अब शराब तो पी ही रहा है, अब ड्रग्स में लोटे खा रहा है, तो सब सत्यानाश हो गया। और इसको बचा लीजिए, आप ही लोगों के हाथ में है। और जिस तरीके से हिंदुस्तान सख्ताई बरत रहा है, जिस तरीके से हिंदुस्तान ने कनाडा को बेइज्जत किया है पूरी दुनिया के सामने, उसकी असलियत खोल कर रख दी है, इससे साफ जाहिर है कि भारत एक मॉरल स्ट्रांग पोजीशन पे है और कनाडा मॉरली वीक पोजीशन पे है। और इतना सब जब चल ही रहा है तो ये और आपको पता होना चाहिए कि एक और खालिस्तानी गैंगस्टर अज्ञात लोगों ने उसको कनाडा में ठोक दिया और इसकी जिम्मेवारी लॉरेंस बिश्नोई ने ले ली। अब देखना यह है कि जो और भी लोग हैं जो वांटेड लिस्ट में हैं उनको भी क्या लॉरेंस बिश्नोई या ऐसे कोई और गैंगस्टर ठोकेंगे या अज्ञात लोग ठोकेंगे कि नहीं ठोकेंगे। बट मेरे को लग रहा है कि अब ये गैंग वॉर जो कनाडा में शुरू हो गया है, इसमें ये सब के सब नपेंगे और ये इतने डरपोक हैं। और अभी देखना कैसे पूंछ टांगों के बीच में छुपा के और ये भागते फिरेंगे। इनको देखा है मैंने, ये कोई ऐसे वो नहीं है, ये सिर्फ जब देखते हैं कि ये अकेले हैं और इनके ऊपर कोई वो नहीं है, तब ये इस तरीके का तमाशा करते हैं। ये मैं जब इनकी बात कर रहा हूँ, ये खालिस्तानियों की बात कर रहा हूँ, बहुत ही डरपोक हैं और इनका कोई बेसिस नहीं है। और अगर आपको इनकी इनकी पावर की बात करनी है, दिमाग की बात करनी है, तो ये इनका जो इन बदमाशों का जो सरगना है पन्नू, उसका एबीपी न्यूज़ पे कल इंटरव्यू लिया पटियाल साहब ने, और उससे जब बातें करी तो उसका लेवल आपको समझ में आ जाएगा कितना बिल्कुल सड़क छाप लेवल है और दिमाग से पैदल वो आदमी है। और उसको देखकर तो मतलब कि वैसे तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एडवाइजरी जारी कर दी है टेलीविज़न चैनल्स को कि इन लोगों को स्पेस ना दी जाए, बट मेरे को ऐसा लगा कि यार उससे वो एक्सपोज हो गया। और जो खालिस्तानी हिंदुस्तान में जो उसको समर्थन भी देते थे, उनको भी कितनी एम्बेरसमेंट और शर्मिंदगी हुई है। तो ये सारी चीज़ें भी नोटिस करने वाली हैं, नोट करने वाली हैं। और मेरे को इस बात की खुशी है, एंड में मैं अपना वीडियो ख़त्म कर रहा हूँ, लेकिन मेरे को इस बात की खुशी है कि इंडिया एक स्ट्रांग पोजीशन लेकर और मजबूती के साथ इमर्ज हुआ है। और ये आज बागची साहब ने भी कहा और मैं भी आपको रीइटरेट करता हूँ कि पहले भारतीय फौजियों को और पैरामिलिट्री फोर्सेस के ऑफिसर्स को, लोगों को कनाडा का वीज़ा नहीं मिलता था। आ, उसका कारण ये था कि भाई अगर आपने पंजाब में नौकरी करी है, अगर आपने कश्मीर में नौकरी करी है, तो आपने ह्यूमन राइट्स वायलेशन ज़रूर करे होंगे, इसलिए आ, आपको वीज़ा नहीं दिया जा रहा है। लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब जा रहे हैं, लेकिन इस तरीके का ड्रामा कनाडा ने कर रखा है। अब हमें भी इस तरीके की बात करनी चाहिए कि कनाडा की फौजें अफ़गानिस्तान में थीं, आम अफ़गानियों के ऊपर उन्होंने ह्यूमन राइट्स वायलेशन पक्का किया होगा और कैनेडियन फौजियों को, कैनेडियन लोगों को आ, कोई वीज़ा नहीं मिलना चाहिए। उसी तर्क को लगाते हुए हमें भी सख्ताई करनी चाहिए। अब कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि जब ये वीज़ा और ये सब चीज़ें इशू होंगी, जब ये कहानी खड़ी होगी तो इसमें स्टूडेंट्स का बहुत नुकसान होगा। तो ये मैं आपको और क्लियर कर देता हूँ before I end this video कि स्टूडेंट्स को नुकसान नहीं होगा, क्योंकि कनाडा के साथ ऐसा कोई ट्रेड नहीं है। कनाडा की इनकम होती है, कनाडा और इंडिया के बीच में जो ट्रेड और whatever you may call is not more than line nine billion, कोई खास मायने नहीं रखता। उसके अंदर भी कनाडा रिसीविंग एंड पर है। अगर इंडियंस को वो तंग करेंगे और इंडियन बच्चे वहाँ पढ़ना जाना बंद कर देंगे तो उनकी जो फॉरेन अर्निंग है डॉलर्स की वो कमज़ोर हो जाएगी, कम हो जाएगी। इन एनी केस कनाडा के अंदर इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है, अनएम्प्लॉयमेंट बहुत बढ़ा हुआ है और ट्रूडो साहब की छीछा लेदर हो रही है, थूथू हो रही है, पूरी दुनिया में उनका मजाक भी बन रहा है। और इसी के साथ मैं अब ये वीडियो करता हूँ समाप्त। लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। जय हिंद।